तो दोस्तों ces यानी कि consumer electronics show, जो कि एक मेजर इलेक्ट्रॉनिक्स शो है और ये एक टेक इवेंट है जिसे हर साल ऑर्गेनाइज किया जाता है। पिछले साल इस कोविड पेंडेमिक की वजह से कैंसिल कर दिया गया था, लेकिन इस साल ये इन पर्सन लास वेगास में फिफ्थ टू एट जनवरी तक चलने वाला है। जब तक ये वीडियो पब्लिश होगा तब तक ये एंड हो चुका होगा। लेकिन मैं आपको बता दूं कि इस consumer electronics show में कई सारे नए इलेक्ट्रॉनिक वाले गैजेट्स को, लैपटॉप, डेस्कटॉप, फ्यूचर प्रूफ वाले गैजेट्स को लॉन्च किया जाता है। और आज के इस Video में मैं आपको इस consumer electronics show में लॉन्च किए गए best laptop के बारे में बताने वाला हूं। कुछ लैपटॉप तो फोल्डेबल लैपटॉप भी लॉन्च किए गए हैं और कुछ लैपटॉप ऐसे भी हैं जिसे आप स्पेस में भी जाकर यूज कर सकते हो। सो हे गाइस, मैं हूं कौशिक, आप देख रहे हैं Tecmates, welcome back to my channel. तो सबसे पहला अपडेट है एसर की तरफ से। एसर ने इस consumer electronics show में तीन नए क्रोमबुक को लॉन्च करा है। Chromebook Spin 514, Chromebook 314 और Chromebook 315। ये तीनों क्रोमबुक एक स्टूडेंट से लेकर एक बिजनेस पर्पस के बंदे के लिए डिजाइन किया गया है, क्योंकि अभी वर्क फ्रॉम होम का टाइम चल रहा है। आप इस क्रोमबुक पर, ये तीनों क्रोमबुक पर एक ऑफिस में भी रहकर काम कर सकते हैं और एक घर पर भी रहकर काम कर सकते हैं। ये तीनों Chromebook high end multitasking capability के साथ आने वाला है। इन तीनों क्रोमबुक में आपको मल्टीग्रेड ड्यूरेबिलिटी देखने को मिलेगा और सबसे अच्छी बात कि इस तीनों क्रोमबुक एक रिसाइकल प्रोडक्ट से बना हुआ है। क्रोमबुक स्पिन 513 आपको इस साल के अप्रैल के महीने में देखने को मिलेगा और क्रोमबुक 314 और क्रोमबुक 315 इस साल के फर्स्ट क्वार्टर या सेकंड क्वार्टर में देखने को मिलेगा। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो, जो भी अपडेट्स आता है आपको क्रोमबुक के बारे में मैं आपको अपडेट दे दूंगा। और अगर आप मेरे वीडियोस रेगुलरली देखते हैं तो मैंने भी आप लोगों को कई सारे क्रोमबुक के बारे में बता रखा हूँ। आपको क्रोमबुक से लेकर क्रोमबुक कौन सा है, क्या है, बेस्ट है, क्यों लेना चाहिए, सब कुछ पे है वीडियो। तो आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है इन सारे वीडियोज़ का और यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा, तो बाद में चेकआउट कर लेना। तो बढ़ते हैं अगले अपडेट्स की ओर। अगला अपडेट डेल की तरफ से। डेल ने अपने हाई एंड और प्रीमियम सीरीज के मॉडल Dell XPS 13 laptop को Dell XPS 13 plus के साथ अपग्रेड करके लॉन्च किया है। डेल के Dell XPS 13 plus laptop में आपको इंटेल के लॉन्च किए गए इस consumer electronics show में लेटेस्ट प्रोसेसर इंटेल का 12 जनरेशन प्रोसेसर के साथ इस Dell XPS 13 plus को लॉन्च करने वाला है। और इस लैपटॉप की खास बात यह है कि यह लैपटॉप में इतना स्लिम टच पैड दिया गया है कि आपको फील ही नहीं होगा, पता ही नहीं चलेगा कि इस Dell XPS 13 plus laptop में ये टच पैड के साथ आता भी है या नहीं। इसके अलावा इस Dell XPS 13 plus laptop में 13.4 इंच का 4K OLED resolution वाला डिस्प्ले देखने को मिलेगा। चार डिस्प्ले वेरिएंट में आने वाला है, चारों में आपको 4K resolution देखने को मिलेगा और चारों लैपटॉप में आपको इंटेल का लेटेस्ट 12 जनरेशन प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा। और ये भी जब इंडिया में लॉन्च होता है आपको अपडेट्स मिल जाएगा। उसके बाद अगला अपडेट भी डेल की तरफ से। डेल ने अपने हाई एंड प्रीमियम सीरीज के गेमिंग लैपटॉप एलियनवेयर सीरीज के गेमिंग लैपटॉप को इंटेल के लेटेस्ट प्रोसेसर, AMD के लेटेस्ट प्रोसेसर और एनवीडिया के लेटेस्ट जीपीयू के साथ अपग्रेड करके लॉन्च करने वाला है। इसमें एक न्यू लैपटॉप भी होगा, 14 इंच का अल्ट्रा थिन गेमिंग लैपटॉप। इसमें एक्स सीरीज के गेमिंग लैपटॉप को अपग्रेड भी किया जाएगा और एम सीरीज के गेमिंग लैपटॉप को भी लॉन्च किया जाएगा। डेल के इन सारे लैपटॉप में आपको इंटेल का लेटेस्ट 12 जनरेशन वाला प्रोसेसर, AMD के लेटेस्ट 6000 सीरीज के प्रोसेसर, और एनवीडिया के latest GPU RTX 30 series के जीपीयू और इंटेल का जो आर्क जीपीयू है उसके साथ लॉन्च करने वाला है। और इस नए डेल के Alienware series gaming laptop को भी इंडिया में फर्स्ट क्वार्टर में आपको यानी कि अप्रैल टू मई या मार्च के महीने में देखने को मिलेगा। उसके बाद अगला अपडेट है टीसीएल की तरफ से। टीसीएल ने अपना पहला laptop TCL Book 14 Go को एक स्टूडेंट्स और इंटरमीडिएट यूजर्स के लिए डिजाइन किया गया एक लैपटॉप उतारा है और ये टीसीएल का पहला लैपटॉप होगा। इसमें आपको विंडोज 11 का सपोर्ट मिलने वाला है। इसमें आपको 14.1 इंच का एच डी बेजललेस डिस्प्ले देखने को मिलेगा। इसमें आपको पुराना वही प्रोसेसर स्नैपड्रैगन का सेवन सी प्रोसेसर दिया हुआ है, साथ में four G B D D R four RAM देखने को मिल जाएगा और one twenty eight G B की इनबिल्ट मेमोरी के साथ आने वाला है। और T C L Book 14 Go का price almost twenty five to thirty thousand रहने वाला है। तो जब ये इंडिया में आएगा मैं इसके बारे में जरूर बताऊंगा, क्योंकि ये टीसीएल कंपनी का पहला लैपटॉप होगा। उसके बाद अगला लैपटॉप है लेनोवो की तरफ से। लेनोवो ने इस consumer electronics show में अपने थिंकपैड सीरीज के लैपटॉप को एक्सटेंड किया है। थिंकपैड सीरीज के दो नए लैपटॉप को लॉन्च किया है, ThinkPad Z13 और ThinkPad Z16। ये दोनों ही लैपटॉप एक बिजनेस यूजर्स के लिए डिजाइन किया गया है। बड़ा ही स्लिम है, लेकिन इस लैपटॉप की खास बात ये है कि ये एक इको फ्रेंडली लैपटॉप है। ये इको फ्रेंडली लैपटॉप कैसे है, क्योंकि इसका जो चेजिस है वो ब्लैक वेगन लेदर और एल्युमिनियम से बना हुआ है। बाकी जो इसके कुछ कुछ पार्ट्स है लैपटॉप के वो recycle material, sugar cane, bamboo और पैकेजिंग के रिसाइकल मटेरियल से बना हुआ है। यहाँ तक कि इसका जो पावर एडेप्टर है वो भी 90% रिसाइकल मटेरियल का यूज करके बनाया गया है। इसलिए ये एक पूरी तरह से इको फ्रेंडली लैपटॉप है। उसके बाद अगला अपडेट भी ज़बरदस्त अपडेट है आसूस की तरफ से। आसूस ने इस consumer electronics show में दुनिया का पहला फोल्डेबल लैपटॉप लॉन्च किया है, zenbook 17 fold laptop को लॉन्च किया है। और ये zenbook 17 fold laptop दुनिया का पहला 7.3 इंच का फोल्डेबल डिस्प्ले वाला लैपटॉप होगा। अभी तक आप बस सैमसंग के फोल्डेबल वाले फ़ोन्स के बारे में सुन रहे होंगे और अभी हाल ही में वीवो ने भी एक अपना फोल्डेबल स्मार्टफोन लॉन्च किया, लेकिन अब दुनिया का पहला फोल्डेबल लैपटॉप भी आने वाला है। और ये पूरी तरह से फोल्ड हो जाता है, जैसा कि आप अभी वीडियोस पे देख पा रहे हैं, और पूरा हाफ हो जाता है। इसके अलावा इस लैपटॉप में कई सारे एआई एडवांस फीचर्स भी दिए जाएंगे। ये आपको ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा, इसमें कैमरा सेंसर दिया हुआ है। इसके अलावा इसमें स्क्रीन ब्राइटनेस और कलर टेम्परेचर को ऑटोमेटिक एडजस्टमेंट के लिए इंटीग्रेटेड कलर सेंसर भी दिया गया है और नॉइस को कम करने के लिए three D noise reduction technology का भी यूज किया गया है। तो ये बड़ा ज़बरदस्त लैपटॉप आने वाला है और ये इंडिया में इस साल के एंड तक में आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद अगला अपडेट है आसूस की तरफ से और ये एक स्पेशल लैपटॉप है। क्या आपने कभी सोचा है कि एक लैपटॉप एक स्पेस में भी सर्वाइव कर सकता है? शायद आपका जवाब ना हो, मेरा भी पहला जवाब ना ही था। लेकिन आसूस ने एक पहला लैपटॉप लॉन्च किया है, P Asus P six thousand three hundred, इसका एक नाम ही दे दिया गया है, जो कि मीर स्पेस स्टेशन रसिया में 600 दिन से भी ज़्यादा रह कर आया, वो बिना कुछ खराब हुए। इसके अलावा आसूस का कहना है कि ये लैपटॉप एक स्पेस में जाने के लिए पूरी तरह से तैयार है, क्योंकि ये laptop US space system command standard S M C S zero sixteen A एक टेस्ट प्रोटोकॉल होता है, उसको ये कंप्लीट करता है।
जिसके कारण ये laptop extreme vibration minus twenty four degree तक के सेल्सियस से लेकर प्लस सिक्सटी वन डिग्री सेल्सियस तक के टेम्परेचर को भी संभाल सकता है। इसलिए ये लैपटॉप एक स्पेस एडिशन वाला लैपटॉप है। अब यहाँ नहीं रहना है, अब बैग पैकिंग करना है और सीधा स्पेस में जाकर ही काम करना है। इसके अलावा आसूस ने अपने zenbook के सीरीज को भी अपडेट किया इंटेल के लेटेस्ट और AMD के लेटेस्ट प्रोसेसर के साथ, और इसके अलावा OLED laptop को भी अपग्रेड किया है इंटेल के लेटेस्ट और AMD के लेटेस्ट प्रोसेसर के साथ। वो भी आपको इस साल के फर्स्ट या सेकंड क्वार्टर में देखने को मिलेगा। उसके बाद लास्ट अपडेट है, वो भी आसूस की तरफ से। आसूस का जो टफ गेमिंग लैपटॉप आता है उसको इंटेल के लेटेस्ट, AMD के लेटेस्ट और एनवीडिया के लेटेस्ट ग्राफिक्स के साथ, प्रोसेसर के साथ लॉन्च करने वाला है। आसूस के TUF gaming series F fifteen, F seventeen, A fifteen, A seventeen model को इंटेल के latest twelve generation processor, AMD के लेटेस्ट राइजन 6000 सीरीज के प्रोसेसर, एनवीडिया का जी टी एक्स थर्टी सीरीज का जी पी यू, इंटेल का आर्क जी पी यू, इन सब हार्डवेयर के साथ अपग्रेड करके लॉन्च करने वाला है। और मैंने भी आपको टफ गेमिंग लैपटॉप के बारे में बता चुका हूँ पहले भी, बेस्ट गेमिंग लैपटॉप में भी मैंने टफ गेमिंग लैपटॉप के बारे में बताया है, और ये लैपटॉप भी आपको इस साल के फर्स्ट या सेकंड क्वार्टर में देखने को मिलेगा। तो बस फ्रेंड्स, ये था consumer electronics show 2022 में लॉन्च किए गए लैपटॉप्स के बारे में। I hope ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर उसका टू my channel, और इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल मुझे कमेंट करके बेझिझक पूछ सकते हो। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।